1000 subscribers, 4000 hours का watch time, oh my god, शाहें धरती यहां से वहां चली जाए या असमान वहां से यहां आजाए Hey everyone, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे जरूरी बात कि इस वीडियो को आपने देखना है पूरा, अगर आपने भी सोचा है 2022 में अपना एक YouTube चैनल स्टार्ट कहने के बारे में, तो बिल्कुल सही वीडियो आज आपने क्लिक कर दी है, तो प्लीज वीडियो को पूरा आप सबी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल यूवे का फैशन और व्लॉग्स पर तो आज का ये जो वीडियो है वो स्पेशली मैंने बनाया है पर आज का ये वीडियो है आप सब भी के लिए तो चलिए बहुत साथा बाते ना करते हुए मैं आपको थोड़ा सा मेरा इंट्रोर दे दूँ तो मैं हूँ एकता और ये है मेरा YouTube चैनल यूवी का फैशन और व्लॉग्स तो मैंने जो है मेरा टीचिंग का जॉब है उसको क्विट करके YouTube स्टार्ट किया है तो वो सारा कुछ तो मैं आपको यहां नहीं बताऊंगी लेकिन हाँ एक जो वीडियो है जिसमें मैंने शेयर की है मेरी स्ट्रगलिंग स्टोरी यानि मेरी स्ट्रगल जॉइनी तो वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट कर दूँगी उसको तो आप लोग जाकर के वो वीडियो जरूर देखेगा और चलिए तो अब स्टार्ट करते हैं वो सारे टिप्स और ट्रिक्स जो आपके लिए हो सकते हैं helpful अगर आप भी करने जा रहे हैं एक YouTube चैनल स्टार्ट तो सबसे पहला पॉइंट तो यह है कि भई अगर आपने सचमे मन बना लिया है अपना एक YouTube चैनल स्टार्ट करने का तो आपके पास होना चाहिए धेर सारा पेशिंस क्यूं क्यूंकि YouTube के दो में माइल स्टोन्स हैं जिने हमें करना होता है सबसे पहले कंप्लीट तब ही जाकर के हमारा जो चैनल है वो मॉनेटाइजेशन के प्रोसेस में जाता है यानि कि मॉनेटाइज होता है और जो भी अइनिंग्स हैं वो स्टार्ट होती हैं तो सबसे पहला माइल स्टोन होता है थाउजन सब्सक्राइबर्स को कंप्लीट करना एंग सेकंड माइल स् आपके पास है धेर सारा पेशिंस और अगर आपके पास है वो कभीलियत जिससे आप अपनी आउडियंस को बांद के रख सकते हैं तो यह दोनों माइल स्टोंस यूं कम्प्लीट हो जाते हैं तो बस पेशिंस रखना है एंड डी मोटिवेट नहीं होना है और हां होप कभी नह जो है वो हमें वीडियो अपलोड कहनी है लाइक आप डेली व्लॉगिंग करना चाहते हैं या आप सिर्फ व्लॉगिंग करना चाहते हैं या आप एक कुकिंग चैनल स्टाइट कहना चाहते हैं या फैशिं से रिलेटेड या ब्यूटी टिप से रिलेटेड या गेमिंग औ और भी बहुत सारे categories होती हैं तो आपको जो है वो अपनी category को select करना है क्योंकि यही होती है सबसे बड़ी गलती category select करने के बाद में ये भी ध्यान रखना है कि हमें हमारे channel पे सिर्फ हमारी category से related जो videos हैं वही post करे रहे हैं ये गलती मैं खुद कर चुकी हूँ इसलिए अपने personal experience से आप लोगों को बता रही हूँ starting में बहुत सारे YouTubers यही गलती करते हैं कि वो अपने channel पर एक mixed content डाल देते हैं और उन्हें पता भी नहीं होता तो आप ये गलती ना करें उसके लिए ध्यान रखेगा कि आपके channel पर आपने सिर्फ आपकी category से related videos ही post करने हैं then आप आती है सबसे main चीज़ भाई बचपन से हम लोग ये सुनते आ रहे हैं कि एक अच्छा spoker वही होता है जो एक अच्छा listener होता है मतलब एक अच्छा वकता वही होता है जो एक अच्छा श्रोता होता है भाई ये मैं क्यों कह रही हूँ क्योंकि जब आप अपना YouTube channel start करते हैं तो आपको बहुत जादा knowledge नहीं होता है YouTube के बारे में तो ये सबसे best तरीका होता है कि आपने जो भी category में अपना YouTube channel start किया है उसी category के किसी बड़े YouTuber के channel को आप follow जरूर करें और उनके videos को आप daily watch करें उससे आपको सबसे बड़ा benefit तो ये मिलने वाला है कि आपकी जो knowledge है वो दिन पर दिन improve होगी आपको समझ आएगा कि किस तरह का content और किस तरह से आप जो है वो अपनी videos बना सकते हैं और अपने viewers को उन्हीं बड़े YouTubers की तरह अपने channel पर बांद के रख सकते हैं तो समझ गये ना क्या गरना है तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो अब ही आता है सबसे main point तो भई आपका channel चाहें किसी भी category का हो चाहें आप vlogging करते हो चाहें आपका gaming channel हो चाहें आपका cooking channel हो या फिर आपका beauty and fashion से related channel हो लेकिन आपको अपनी category के एक बड़े YouTuber के साथ साथ follow करना है कम से कम दो से तीन technical जो channels होते हैं उनको जिने हम कहते हैं tech channels है ना तो ऐसे बहुत सारे YouTubers हैं जिनके tech channels आपको YouTube पर मिल जाते हैं लाइक Manoj Day, Technical Yogi, Technical Prabhakar है ना तो ऐसे बहुत सारे जो technical channels हैं वो YouTube पर available हैं तो आप देखे और समझने की कोशिश कीजें लेकिन हाँ आपको technical channels को follow जरूर करना है क्योंकि हमारा काम क्या है आज मैं vlogging करती हूँ तो मैं basically जो है वो vloggers को follow करती हूँ मैं यह देखती हूँ कि भई कौन सा vlogger किस तरह का content जो है वो अपनी audience के लिए लेकर के आ रहा है लेकिन YouTube के जो भी norms है YouTube की जो भी नई policies आती है यह जो tech related channels होते हैं यह उनकी एक एक policy को उनके एक एक norms को बहुत बारीकी से चेक करते हैं और उसके बाद में हम जैसे YouTubers के लिए उससे related videos अपने चैनल पर लेकर आते हैं तो वो हमारे लिए बहुत ही helpful होता है क्योंकि हम YouTube की हर एक norm को या उनकी हर एक policy को उतनी पारीकी से नहीं समझ सकते हैं जितना यह लोग उसको observe करते हैं तो यह था सबसे main trick तो आज मैंने आपको जो भी चीजें बताई हैं उनको आपको अच्छे से रखना है याद और हाँ आपको रहना है consistent तो भाई चाहे कुछ भी हो जाए चाहे धरती यहां से वहां चली जाए या असमान वहां से यहां आ जाए हमारे videos daily हमें post जरूर करने हैं daily नहीं तो एक consistency हमें जरूर बना करके रखनी है कि हमें हमारे जो videos हैं वो कब post करने हैं हमें हमारे जो videos हैं वो हर दो दिन में एक बार डालना है या हमें हमारे जो videos हैं वो daily upload करने हैं या alternate days पर upload करने हैं या week में दो videos डालने हैं या week में एक video डालना है लेकिन जो आपने decide किया है उसी दिन पर आपको videos upload करने चाहिए ठीक है even मैं तो आप लोगों को suggest करूंगी कि अगर आप vlog channel बनाने के बारे में सोच रहे हैं तो आप एक time को भी fix कर लीजे like जिसे मेरा जो channel है तो मैं कोशिश करती हूँ कि डेली ही मेरा एक जो video है वो मेरे channel पर जाए और उसकी जो timing है वो मैंने fix करके रखी है like दुपहर को बारा भजे ही मैं कोशिश करती हूँ कि मेरा जो video है वो हर हाल में public हो जाए ठीक है तो आप लोगों ने भी यह दोनों चीज़ें जरूर से याद रहे एक तो भई यह कि आपने videos कब-कब upload करने है डेली करने है या फिर हफते में दो बार करने है या एक दिन छोड़कर एक दिन करना है या हफते में एक बार करना है और दूसरी चीज यह कि हमेशा वीडियो को पब्लिक करने का जो टाइम हो वो फिक्स हो उससे क्या होगा कि आपके जो भी सब्सक्राइबर्स आप से जुड़ेंगे उन्हें पता रहेगा कि आपका जो वीडियो है वो किस टाइम पर आपके चैनल पर आता है तो उसी टा में शेयर मोस्ली मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ही है इसमें तो भई मेरा जो चैनल है वो अभी मॉनिटाइजेशन के प्रोसेस में हैं मैंने मेरे मेरे दोनों माइलस्टों जो हैं वो कंप्लीट कर लिए हैं तो उसके लिए आप सभी लोगों को दिल से बहुत-बहुत धन्य कि आप लोगों ने इतना सारा जो प्यार है वो मुझे दिया मेरे चैनल को दिया कि आज मैं यहां तक पहुंच पाई हूं उम्मीद करूंगी कि इसी तरह आप लोग अपना प्यार और अपना साथ मेरे चैनल पर इसी तरह बनाए रखेंगे तो इसी उम्मीद के साथ कि बाइ बाइ